हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने लगा कि आप कैसे अपने my jio के ऐप से अपने jio sim का recharge कर सकते हो। तो अगर आपको भी जानना होगा कि आप कैसे jio sim का recharge करोगे तो चलिए आज के इस कमाल के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो गाइस, तो अगर आपको भी अपने jio के सिम को recharge करवाना होगा तो बहुत सिंपल है। इसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले तो आपको प्ले स्टोर को ओपन कर देना है और यहाँ से आपको सर्च कर देना है my jio, और आपको ये जो my jio का ऐप है ना इसे डाउनलोड करके ओपन कर देना है। जैसे आप इस my jio के ऐप को डाउनलोड करोगे तो आपको इस ऐप को ओपन कर देना है। जैसे आप इस ऐप को ओपन करोगे तो आपको कुछ इस तरीके का इंटरफेस दिखाई देगा। तो अभी आपको यहाँ पर क्या करना है, अभी आपको सबसे पहले तो यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर एंटर करके जनरेट ओटीपी वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना होगा। यहाँ पर आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आ जाएगा और उसके बाद में आपका जो my jio का ऐप है वो ओपन हो जाएगा। अब फाइनली हमारा जो my jio का ऐप है वो ओपन हो चुका है। अभी अगर आपको चेक करना होगा कि अभी आपका जो एक्टिव प्लान है वो कब खत्म होने वाला है तो फिर आपको डायरेक्टली यहीं पे दिखाई देगा। आप देख सकते हो यहाँ पर आपको मोबाइल नंबर, जो प्रीपेड प्लान है वो सबको डिटेल्स दिखाई देगी। तो आप देख सकते हो हमारा प्लान कौन सा है, सिक्स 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 रुपीज़ वाला है। अगर आप इस पर क्लिक करोगे तो आपको और भी डिटेल्स दिखाई देगी। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो कि आज का जो प्लान है, आज का जो डेटा है उसमें से one point three five G B अभी लेफ्ट है। और अगर हम नीचे की तरफ आएंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि अभी हमारा जो प्लान है वो सिक्स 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 रुपीज़ वाला है, जो कि तीन महीने के लिए होता है। और ये वाला जो प्लान है वो खत्म होने वाला है twenty eight July two thousand twenty four. तो यहाँ पर अगर आपको वैलिडिटी वगैरह चेक करनी होगी तो वो सब कुछ आप यहाँ से चेक कर सकते हो। तो अभी अगर आपको आपके jio sim को recharge करवाना है तो उसके लिए आपको क्या करना है, देखो उसके लिए दो तरीके हैं। एक तो आप डायरेक्टली यहाँ पर recharge वाले ऑप्शन पे क्लिक कर सकते हो, या फिर आपको नीचे की तरफ भी recharge वाला ऑप्शन मिलता है तो आपको इस recharge वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो सारे के सारे जो jio के प्लान्स होंगे वो आपको यहाँ पर दिखाई देंगे। तो सबसे पहले तो आपको यहाँ पर ऊपर की तरफ देख लेना है कि आपका जो jio sim का नंबर है वो ये ही है या फिर नहीं, तो एक बार ये आपको कंफर्म कर लेना है। इसके बाद में आपको नीचे की तरफ बहुत सारे प्लान्स दिखाई देंगे, जो भी jio के प्लान्स अवेलेबल होंगे वो सारे के सारे jio के प्लान्स आपको यहाँ पर दिखाई देंगे। अब इनमें से भी बहुत सारे प्लान्स हैं तो इनमें से ढूंढना थोड़ा मुश्किल है। तो अगर आपको जो है आपका प्लान ढूंढना होगा ना तो इसके लिए आपको सबसे नीचे की तरफ आ जाना है। अब सबसे नीचे की तरफ यहाँ पर आपको दिखाई देंगे कि जो भी to G B per day वाले प्लान्स है इस पर अगर आप क्लिक करोगे तो वो सारे दिखाई देंगे। अगर आपको two point five G B per day वाले प्लान देखने हैं तो इस पर क्लिक करके वो दिखाई देंगे। वन जी बी वाले प्लान है, one point five G B वाले प्लान है, तो इस हिसाब से आपको जो भी प्लान देखना है वो यहाँ से आप ढूंढ सकते हो। तो यहाँ पर हमें जो है ना one point five G B वाला प्लान करना है, तो इसके लिए हम इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। तो अभी जो भी प्लान दिखाई देगा ना वो सारे के सारे one point five G B per day वाले प्लान्स है।
और क्रिकेट प्लान, डेटा बूस्टर, ये सब कुछ आपको ऊपर की तरफ दिखाई दे ही रहा होगा। तो अभी देखो, अब ये जो भी सारे प्लान्स है ना, ये वन पॉइंट फाइव जी बी वाले प्लान्स है, तो इसमें से आपको जो भी पसंद आ रहा है, जो भी अपने हिसाब से आपको देखना होगा वो आप चूज़ कर सकते हो। जैसे कि ये सिक्स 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 वाला है, ये सेवन फोर्टी वाला है, ये है टू फाइव फोर फाइव वाला प्लान। तो अभी फ़िलहाल के लिए सब कुछ देखने के बाद में मुझे जो है ना ये टू फाइव फोर फाइव वाला प्लान ठीक लग रहा है, जो कि इलेवन मंथ्स के लिए है और इसमें one point five G B data per day मिलता है आपको। तो अगर आपको इसको recharge करवाना होगा ये वाले प्लान से, तो फिर आपको recharge वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। सबसे पहले आपको प्लान चूज करना है, फिर आपको recharge वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, तो फिर आपको ऐसा ऑप्शन दिखाई देगा। यहाँ पर आप देख सकते हो plan amount two five four zero, total amount two five four zero और ये वाला प्लान है और वॉइस अनलिमिटेड है, ये सब कुछ आप देख सकते हो। अभी अगर आपको इसको recharge करवाना है तो फिर आपको पे टू फाइव फोर फाइव वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। इस पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर कुछ इस तरीके का इंटरफेस दिखाई देगा। तो अभी डायरेक्टली आपके फ़ोन का जो फ़ोन पे का ऐप होगा वो ओपन हो जाएगा। तो इसके लिए आपको पे बाय फ़ोन पे पे क्लिक करना है। इस पे आप जैसे क्लिक करोगे तो यहाँ पर आप देख सकते हो अभी हमारा फ़ोन पे ओपन हो चुका है। और फाइनली आप यहाँ पर देख सकते हो कि अभी हमारा jio का पूरे ग्यारह महीने के लिए recharge हो चुका है। तो कुछ इस तरीके से आप आपके jio sim को recharge करवा सकते हो। और यहाँ पर भी आप देख सकते हो recharge of your two five four five is successful. तो फाइनली हमारे recharge हो चुका है। अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। Thank you so much.